हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? सो गाइस, वीडियो में हम alcohols and ethers and phenols इस चैप्टर के क्वेश्चन कर रहे हैं जो कि JEE Main June 2022 attempt के क्वेश्चन में आए थे। सो, ये इस चैप्टर से रिलेटेड दूसरे चैप्टर के Chapterwise बेसिकली मैं इस साल के दूसरे साल के मतलब काफ़ी कुछ अपलोड कर चुका हूँ। प्लीज़ एक बार Playlist और वीडियो सेक्शन जरूर देखें, आपको काफ़ी हेल्प होगी। ओके, सो इसमें फिलहाल स्टार्ट करते हैं। Hex 4 ene 2 ol on treatment with PCC gives A. Okay, so hex 4 ene 2 ol क्या हो गया, ये वाला आपका कंपाउंड हो गया C H double bond C H C H two C H O H and C H three. इसको आपने पीसीसी से रिएक्शन किया तो इन्होंने कहा कि ए बना। ओके, अब आगे की इसमें फर्दर रिएक्शन की on reaction with sodium hypoiodite यानी एन ए ओ आई के साथ रिएक्शन कराई और बी बना and B on further heating with soda lime gives C. तो अब देखिए पीसीसी एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो सेकेंडरी Alcohols को अभी कीटोन्स में कन्वर्ट कर देता है। तो इसका मतलब C H three C H double bond C H C H two C, देखिए ये वाला था तो ये जो पूरा का पूरा है इसको आप डबल बॉन्ड ओ से हटा कर दीजिए कन्वर्ट। ओके, अल्कोहल कन्वर्ट हो गया, कीटोन में हो गया एंड सी एच थ्री, ये हो गया आपका पीसीसी का कंपाउंड यानी ए। इसके बाद इन्होंने कहा कि एन ए ओ आई के साथ रिएक्शन कराई है। नाउ गाइज ये बेसिकली आयोडोफॉर्म वाली रिएक्शन हो गई। इसके बजाय अगर आपको N A O H plus I two भी दे देते तो सेम ही आपका कंपाउंड, अ, जो प्रोडक्ट था वो बनना था। तो ये बात जरूर ध्यान रखें। अब इस रिएक्शन की एक खास बात होती है कि जैसे ये वाले जो आपके कंपाउंड है ये वाले, या फिर जैसे C H O H C H three, जिसमें ये एंटिटीज प्रेजेंट होती है वही आयोडोफॉर्म रिएक्शन देती है। ओके, सो अगर आप इसको यहाँ से देखें तो ऑब्वियसली ये वाली एंटिटी इसमें प्रेजेंट है, ये है ना। अब इसमें एक स्पेसिफिक आपका जो प्रोडक्ट्स बनते हैं जो दो इंपॉर्टेंट बनते हैं, मतलब दो ही बनते हैं। तो ये क्या होगा, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो सी एच थ्री वाला पार्ट है, ठीक है, डबल बॉन्ड ओ के इधर वाला दूसरा, तो ये कन्वर्ट हो जाता है आपका आयोडो, आयोडोफॉर्म में, यानी सी एच आई थ्री जो एक येलो पीपीटी होता है। और दूसरा जो ये वाला पूरा पार्ट है, अब देखिए इसको समझें आप कैसे बनाएंगे। इसका बेसिकली कार्बोक्सिलेट बनता है, कार्बोक्सिलेट आयन। अब इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि जैसे C H three C H double bond C H C H two C double bond O, यहां से तो आपने ये बना दिया, यहाँ पे ओ एच जोड़ दो। लेकिन क्या होता है क्योंकि एन ए ओ एच है आपका मीडियम में, ये है ना, तो ये बेसिकली जो एसिडिक एच है इसका ये रिमूव कर देता है मीडियम की वजह से। तो जनरली हम जब कहते हैं कि इसका प्रोडक्ट क्या बना, यहाँ ओ नेगेटिव बनता है बेसिकली, ठीक है। तो ये फाइनल इसका बनता है। अब इन्होंने कहा ये हो गया आपका बी। अब which on further heating with soda lime gives C. अब देखिए ये तो आयोडोफॉर्म बन गया, इसका यहीं खत्म रोल हो गया। अब यहाँ पे ये सोडा लाइम से रिएक्शन कराइए, ठीक है। अब देखिए क्या हो गया, N A O H plus C A O, सोडा लाइम वाली रिएक्शन क्या हो गई? Soda lime decarboxylation reaction. Guys इन सभी नेम रिएक्शन पे ऑक्सीडाइज एजेंट्स पे मैंने सब पे वीडियोस बनाई है, आपको कोई टेंशन नहीं होगी अगर आपको इसके पे बेसिक क्लियर नहीं है। तो सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन में क्या होता है, बेसिकली डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब क्या, CO2 निकलनी है आपकी, एक कार्बन घटना है in the form of CO2, carbon dioxide gas. तो देखिए क्या होता है, इसकी मैकेनिज्म अलग है, लेकिन इजी रिएक्शन है कि जो सी डब्ल्यू है ना, ये ऐसे देखिए, ये, ये वाला ऐसे अरेंज होता है और ये वाला बॉन्ड बेसिकली ब्रेक हो जाता है, समझ में आपको? तो इस तरह से ये वाली चीजें इसमें होती है। अब देखिए C H three C H double bond C H C H, ये वाला टू था ना, ये बॉन्ड ब्रेक हुआ तो समझो कि मीडियम से हाइड्रोजन लेके सी एच थ्री बना देगा, ठीक है। ये हाइड्रोजन कहाँ से आएगा आपको मैकेनिज्म पता लगेगा, लेकिन इसमें मैकेनिज्म जरूरत नहीं है गाइस, डायरेक्ट लिख लो, क्योंकि इतनी सारी रिएक्शन में कितनों के आप मैकेनिज्म बनाओगे, है ना। तो ये वाला इस तरह से आपको रिएक्शन पता होनी चाहिए, फॉर्मुलेज जैसे आप मैथ्स में याद करते हो। तो जो ये आपका कंपाउंड बना दिस इज सी, ओके। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो आपका कंपाउंड सी हो गया करेक्ट, यानी two butene, okay, one two three four but and two ene, okay. So option C is your correct answer. Next question देखते हैं। इन द फॉलोइंग रिएक्शन ये the compounds A and B respectively are. Now guys ये रिएक्शन जो दी गई है बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, वो इस पे JEE में बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड है। देखिए इसको आप क्या बोलते हो, इस कंपाउंड को आप बोलते हो क्यूमीन, ओके। क्यूमीन को जब आप ऑक्सीजन से रिएक्शन कराते हैं, ठीक है, या आप कभी-कभी इस तरह से भी बोला जा सकता है आपको कि एरियल ऑक्सीडेशन ऑफ क्यूमीन को कुल मिला के आपकी O2 से रिएक्शन हो रही है इस कंपाउंड की, तो ड-, आपका अल्टीमेटली इसमें दो कंपाउंड बनते हैं, एक तो आपका फिनोल बनता है, ठीक है, और आपके जो ये बन जाता है एक कीटोन, ठीक है। और इस प्रोसेस को आप बोलते हो cumene peroxide method for preparation of phenol, okay. Now इसमें आपको तो अगर प्रोडक्ट आता है वेल एंड गुड, नहीं तो आपको मैं हल्की सी इसकी ट्रिक भी बता देता हूँ, बहुत इजी ट्रिक है। देखिए मैं जो मैं समझता हूँ, जब भी मैंने इसको क्यूमीन को देखा और O2 के साथ किया तो यहाँ इस कार्बन के साथ हमेशा आपको एक H दिखना चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, O2 है, ठीक है, तो ये तो C हो गया, ये CH3 हो गया, ये CH3 हो गया। अब ध्यान रखिए इस H के बीच में मुझे ये O दोनों O घुसा देने हैं, ठीक है, इस H के बीच में दोनों O घुसा देने हैं और इसको बन जाता है अब क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड, ठीक है। अब जब इसकी आप H आयन के साथ रिएक्शन होता है, H आयन H2, तो अब क्या हो जाता है कि अब देखिए इसका बहुत इजी तरीका है, इसमें दो O हैं, आपको ब्रेक करना है ट्रिक के साथ। ये वाला जो ऊपर वाला पार्ट है, एक ऊपर वाला पार्ट है एक O को ले जाएगा ठीक है, और जो ये रिंग वाला पार्ट है ये इस सेकंड वाले पार्ट को अपने साथ ले लेगा, ठीक है। अब ऊपर वाला पार्ट का क्या बन गया, C S three C C S three, एक ओ है, इसे दो बॉन्ड चाहिए, दो ओ लगा दो, और ये वाला जो पार्ट है इसको जोड़ दो, तो इसको क्या बन जाएगा, ये वाला, ठीक है। ये आपका आपका बन गया एसीटोन और ये आपका बन गया फिनोल। इस तरह से आपको इसमें जुगाड़ लगाना है याद करने के लिए। कभी-कभी हम कंफ्यूज हो जाते हैं बहुत, है ना। तो I hope guys इसमें आपको समझ में आएगा। मैकेनिज्म भी होती है गाइस इसमें, लेकिन वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। ये आपको बस ये पता होना चाहिए, ये इंटरमीडिएट बना, कभी-कभी आपको इसमें इंटरमीडिएट भी पूछा जाता है, बहुत बार पूछा गया है पिछले साल में, है ना। तो इसलिए इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो गया, आंसर हो गया, क्या हो गया, option number C, phenol and ये आपका एसीटोन बन गया। ओके, आई होप गाइज आपको समझ में आएगा, ये ट्रिक समझ में आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Amongst the following the major product of the given chemical reaction is. Now guys देखिए, एक अच्छा क्वेश्चन है, इसमें कभी-कभी स्टूडेंट्स बहुत बार कंफ्यूज हो जाते हैं और आपका मैं इस क्वेश्चन में सारे कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश करूँगा। देखिए इसकी जो रिएक्शन हो रही है B R two and C S three O H methanol की प्रेजेंस में आपका मेजर प्रोडक्ट पूछा हुआ है, मेजर प्रोडक्ट पूछा है, इस बात पे ध्यान रखिएगा। इसमें डबल बॉन्ड है और एक ही आपका ईथर वाला पार्ट हो गया। जनरली ईथर वाला क्या हो जाएगा, नॉन रिएक्टिव रहता है, ठीक है। फिर भी ऑक्सीजन एक यहाँ पे अच्छा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है। अब देखिए ये डबल बॉन्ड है, अब नॉर्मली इस केसेस में क्या होता है, डबल बॉन्ड जब भी दिखता है आपको तो आपको ब्रोमिनेशन होता है और साइक्लिक बेसिकली ब्रोमीन जो टेम्प आपका ब्रोमीन से साइकिल बनता है वो आपका इसमें बनता है। देखिए क्या हो जाता है, बी आर टू है। अब इसमें देखिए नॉर्मली क्या होता है, जैसे आपका डबल बॉन्ड है तो बी आर आता है इसके पास ऐसे। अब बी आर आ रहा है तो ये क्या करता है, ये भी नेगेटिव एंटिटी है तो इसको बेसिकली क्या करता है, इसके सारे चार्ज को रिपेल करता है एक तरह से, समझने की कोशिश करिए, ठीक है। तो कुल मिला के क्या हो जाता है, ये पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा और ये ओवरऑल नेगेटिव चार्ज हो जाता है इस तरह से। समझ में आएगा इस आपको। अब इस बात का ध्यान रखिए, तो मैं ये कह सकता हूँ, इसको अलग तोड़ के कोशिश करूँ तो ये एक बी आर पॉजिटिव मान लूँ और इसको मैं एक बी आर नेगेटिव मान लूँ, इस बात का ध्यान रखिए। यानी जब ये इस पे जुड़ेगा बी आर तो इस तरह का एक साइकिल बना देता है बी आर, और यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज एक तरह से पॉजिटिव चार्ज है, पार्शियल पॉजिटिव चार्ज मान लो, कोई नहीं, ठीक है। तो यानी जब मैं इससे अभी रिंग, ये डबल बॉन्ड जब टूटेगा तो यहाँ पे जो ये बी आर की बनी है ये बन गया। अब क्या होगा, बी आर नेगेटिव है, अभी C S three O H भी है, C S three O H इसमें अटैक करेगा, ओके, ये अच्छा यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल है। अब इस पे चांसेस हैं ये अटैक करेगा, क्योंकि देखिए ये वाला जो हो गया थोड़ा प्लेन में हो गया, और जब ये अटैक करेगा न्यूक्लियोफिलिक अटैक करेगा, या तो इस कार्बन पे अटैक कर सकता है या फिर इस कार्बन पे अटैक कर सकता है, ठीक है। माइनर मेजर सब बन सकते हैं, लेकिन क्योंकि मेजर पूछा हमारा तो हमें जो सबसे ज्यादा स्टेबल वाला होगा वो पूछेंगे। अगेन फिर से अब इसको समझने की कोशिश करिए।
इस पे अटैक करेगा तो ये वाला, अगर सपोज़ इस पे अटैक करा तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, बी आर इस पे आ जाएगा। और अगर इस कार्बन पे अटैक करा तो ये बॉन्ड टूट जाएगा, बी आर इस पे आ जाएगा और दोनों दोनों अपोजिट प्लेन्स में हो जाएँगे। ये अबव द प्लेन, ये बिलो द प्लेन और वाइस वर्सा, ठीक है, ये अबव द प्लेन, ये बिलो द प्लेन, इस तरह से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा इससे। सो, अब ये कैसे डिसाइड करें कि इसमें से इसमें से कौन से कार्बन पे आएगा। अगेन एज्यूम करो, मैं फिर से आपको एज्यूम करवा रहा हूं, ये ऑक्सीजन है, अभी यहाँ पे एज्यूम करो आप, इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का ही इस पे अभी इस रिंग में फर्क पड़ रहा है, इसके लोन पेयर से कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है। ये एक अच्छा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो यानी इलेक्ट्रॉन्स खींच रहा है यहाँ से, तो इसका मतलब ये जो कार्बन है इस पे थोड़ा सा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ रहा होगा, इस पे मैं मान सकता हूँ नेगेटिव, पार्शियल नेगेटिव सिर्फ आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ गाइस मैं, ठीक है, ताकि इस क्वेश्चन में आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो मैं ये मान सकता हूं कि जब मैं ये वाला बोल रहा हूं तो एक तरह से ये पॉजिटिव चार्ज है और ये नेगेटिव चार्ज है, क्योंकि यहाँ पे लोन पेयर न्यूक्लियोफिलिक अटैक कर रहा है, वो हमेशा पॉजिटिव वाले साइड पे अटैक करेगा, समझ में आया, ठीक है। तो इसका मतलब वो यहाँ पे अटैक करेगा, यानी इस वाले पे, समझ में आया। तो जब वो इस पे अटैक करता है तो ये वाला बॉन्ड ब्रेक हो गया। आई होप गाइज आपको ये चीज समझ में आ रही होगी। तो जब आप ये देखेंगे तो ये ओ है, तो लेट जस्ट सपोज ये अबव द प्लेन अटैक करता है अगर, तो ओ सी एच थ्री बन गया। देखिए एच भी है, यहाँ एच पॉजिटिव हो जाता है, ऑब्वियसली वो निकल जाता है आपका एच पॉजिटिव, तो मैंने डायरेक्ट लिख दिया इस चीज को, ठीक है। और यहाँ पे जब ये बॉन्ड गया तो बिलो द प्लेन चला जाता है, ये बी आर हो गया। इसको आप ऐसे भी कह सकते हो कि लेट जस्ट सपोज कि इसने above the below the plane से अटैक किया था, कुछ फर्क नहीं पड़ता, बस ये अबव द प्लेन हो जाएगा। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर हो गया वो क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। अब देखिए ये अबव द प्लेन है और ये बिलो द प्लेन है, ठीक है। अब देखिए इसमें ओ सी एस थ्री सिर्फ इसी पे है, इसमें है तो ये ये भी above the plane, above the plane, इसकी वजह से कट गया। अगर बिलो द प्लेन होता सेम हो जाता। इसमें यहाँ पे ओ सी एस थ्री जोड़ दिया, हालांकि अपोजिट प्लेन्स में दिखाए हुए हैं लेकिन यहाँ दिखा दिया ओ सी एस थ्री, तो ये इस वजह से गलत हो गया। सिमिलरली ये इनके सिंबल चेंज कर दिए लेकिन यहाँ बी आर होने की वजह से ये गलत हो गया। सो आई होप गाइज आपको क्वेश्चन समझ में आएगा कि किस तरह से आपको इन चीजों को समझना रहता है, ठीक है। तो option number A is your correct answer. Next question देखते हैं। The major product formed in the following reaction is. Now guys again इसमें ये एक ईथर दिया हुआ है और इसके यहाँ पे आपका एक डबल बॉन्ड दिया हुआ है और आपको कहा है प्रोटॉन से रिएक्शन करो, ठीक है। मेजर प्रोडक्ट पूछा है, मेजर प्रोडक्ट देखिए यहाँ पे तब बनेगा जब ये वाला भी जो जिसपे लोन पेयर है, नेगेटिव चार्ज है, बेसिकली इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, ये अटैक करने वाला है। इसके अकॉर्डिंग आपको देखना है। अब ये देखिए इसमें जब पॉजिटिव अटैक करेगा तो इसमें दो केसेस बन सकते हैं। जब इसने डबल बॉन्ड ने इस पर अटैक किया बेसिकली, है ना। सो एक केस में तो जब बॉन्ड टूटा तो पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे है और यहाँ पे एच जुड़ गया।
और जो दूसरा केस बना वो यहाँ पे आ गया, ठीक है, कि H यहाँ पे जुड़ गया, अब पॉजिटिव यहाँ जुड़ गया। अब एक चीज गौर से देखिए, इस केस में जो O है ये दूर है थोड़ा, ठीक है, ये ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन से खींच रहा है, इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, इलेक्ट-, हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। सिमिलरली इस पे भी खींच रहा है। अब आप ये देखिए, सपोज इस, ये क्योंकि पास में है तो ये थोड़ा सा हालाँकि स्टेबल है, ये थोड़ा ज्यादा हो गया है ना। अब देखिए इसमें फिलहाल ये समझिए, मुझे इसमें इंटरनल हाइड्राइड शिफ्ट नहीं कर रहा हूं, मैं बेसिकली न्यूक्लियोफिलिक अटैक कर रहा हूं। इस बात को आप ध्यान रखिए, कंफ्यूज नहीं होना आपको, ठीक है। अब ये समझो कि सपोज मेरा 10 यूनिट पॉजिटिव चार्ज होता, यहाँ पास में होने की वजह से सपोज 20 यूनिट पॉजिटिव चार्ज हो गया, तो जब मेरी कोई नेगेटिव एंटिटी आ रही है न्यूक्लियो ये वाली, तो किसकी तरफ जाएगी? वो जाएगी मेरी इसकी तरफ, क्योंकि ये ज्यादा चार्ज दिखा रहा है, ये थोड़ा कम दिखा रहा है। समझ रहे हैं ना आप किस सेंस में कह रहा हूँ गाइस। तो मैं कहूंगा कि ये तो अगर सपोज इंटरनल हाइड्राइड शिफ्ट होता है वगैरह कुछ होता तो यहाँ पे मैं उसको वापस से यहाँ पे डाल दूंगा रिएक्शन, हाइड्राइड शिफ्ट कर यहाँ पे अटैक कर दिया। या दूसरा भी अगर प्रोडक्ट बनेगा तो वो थोड़ा लेस स्टेबल, माइनर बन जाएगा। मेजर के लिए क्योंकि इसमें चार्ज ज्यादा है वो जल्दी से इस पर अटैक करने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो बस ये यहाँ पे यही हो रहा है, रिप्लेस कर दो इसको इस वाले कंपाउंड के साथ, ठीक है। तो यानी जब ये आपका ये वाला OH इसमें अटैक करा, ठीक है, तो आपका क्या बन जाएगा, ये बना आपका इस तरह से, ठीक है। और ये OH है पॉजिटिव के साथ, और ये, ये, ये एंड इस तरह से H पॉजिटिव ऑब्वियसली निकल जाएगा और ये आपका प्रोडक्ट बन जाएगा। समझ में आएगा गाइस आपको? तो इसका मतलब जो आपको करेक्ट आंसर हो गया is option number D. Confuse हो सकते थे आप इसमें ए में भी, लेकिन बस आपको ये वाला लॉजिक लगाना है। आई होप गाइज आपको इसमें समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Consider the above reaction and identify the intermediate X. Now guys, ये आपका C seven H five O two दिया हुआ है। अब इसको सपोज ऐसा समझो C seven H five O two same to same यहाँ पे मैं ऐसे जोड़ दूंगा, ठीक है, कि O two H five C seven इस तरह से। ये जो आपका हो गया सिंपल आपका देखिए सी सिक्स एच फाइव दिया हुआ है ना इधर सी सिक्स एच फाइव, तो उससे आपको अंदाजा लगाना है कि यहाँ पे लेट जस्ट सपोज कुछ ऐसा हुआ होगा सी सिक्स एच फाइव यहाँ पे, ठीक है, इस तरह से बना हुआ है ये, तो सी ओ टू निकला हुआ है, तो यहाँ ने let just suppose C O, C O two C seven ये बन गया। सिमिलरली टू दिया हुआ था तो एक रेप्लिका इसकी इधर हो गई एकदम से, ठीक है। ये थोड़ी चीजें गाइस प्रैक्टिस से आती है। नाउ एच न्यू दी हुई है या सनलाइट दे देते तो इसका मतलब क्या है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म।
परऑक्साइड दिया हुआ है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होना है, तो क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा यहाँ से बॉन्ड, क्योंकि ये अच्छा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स है, ये इक्वल इक्वल बॉन्ड टूट जाएँगे। तो जब ये ये टूटेंगे तो यहाँ पर आपका सी डबल बॉन्ड ओ, मैं अब देखिए रिवर्स भी कर रहा हूँ आगे भी कर रहा हूँ, ओ नेगेटिव, सिमिलरली ये O negative C double bond O ये आ बन गया। समझ में आएगा इस आपको। नाउ अगेन ये ओ नेगेटिव है, जस्ट लाइक डीकार्बोक्सिलेशन होती है, जैसे C double O O negative में हो गया या सी डबल ओ ओ इसमें फ्री रेडिकल में हो गया, तो कुल मिला के ये इसमें तो मतलब जैसे इसमें होता है ना ये वाला बॉन्ड, तो इसमें भी इसी तरह की रिएक्शन मान लो, हालाँकि एक एक इलेक्ट्रॉन होगा, हाफ बार्ब्ड एरो बनता है, लेकिन आप समझ लो यार कि डायरेक्ट इस तरह से बन जाना है, इतना दिमाग नहीं लगाना इन चीज़ों में, ठीक है। तो मैं समझता हूँ कि डीकार्बोक्सिलेशन हो रहा है और टू सी ओ टू निकल जाएगा, लीविंग बिहाइंड, जैसे ये आर नेगेटिव आ जाता है इसमें, तो इसमें आर डॉट रह जाएगा, करेक्ट। तो यहाँ पर आपका ये बन गया डॉट, इधर भी ये डॉट बन गया, तो टू लिख लेता हूँ, plus two C O two, समझ में आया। तो सिमिलरली ये सी सिक्स एच फाइव ये बन गया, यहाँ इधर देखिए ये डॉट बना हुआ था इधर। आई होप गाइज आपको इसमें समझ में आया होगा। जो करेक्ट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी, एक एक इलेक्ट्रॉन है फ्री रेडिकल के, ठीक है। दोबारा से एक बार देखना, इजी क्वेश्चन था, बस आपको कंसेप्ट समझ आना चाहिए था। Oxidation of toluene to benzaldehyde can be easily carried out with which of the following reagents. देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में या तो आप अलग अलग करो, देखिए क्या होता है कभी कभी रिएजेंट्स आपके आ, देखे हुए हैं तो आप इजीली आपके कंपाउंड आप सब एक एक ऑप्शन को बना सकते हो। अगर डिफरेंट से लग रहे हैं ना, आप सोचो कि ये किसी नेम रिएक्शन से मैच हो रहा है क्या, या आप इस तरह से जो आपको डायरेक्ट कन्वर्जन बोला जा रहा है तो आप ये कोशिश करो कि क्या कोई ये नेम रिएक्शन है। देखिए अगर आप ध्यान से देखोगे टोलुइन से बेंजल्डिहाइड में कन्वर्ट करने का एक नेम रिएक्शन है जिसको आप बोलते हो Etard reaction. Okay, so Etard reaction में क्या हो जाता है कि जब आप टोलुइन की reaction C R O three and acetic anhydride के साथ जब रिएक्शन कराते हैं, ठीक है, और फिर इसका एच थ्री ओ पॉजिटिव यानी हाइड्रोलिसिस हो जाएगा, एसिडिक हाइड्रोलिसिस, तो आपका बेसिकली बेंजल्डिहाइड बन जाता है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग फिलहाल आपको ये पता है कि इटार्ड रिएक्शन ये होगी, मेरा option number B is correct answer. लेकिन इसमें मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन भी कर देता हूँ साथ साथ कि उसमें होता क्या है, थोड़ी सी आपको ट्रिक भी समझ में आ जाएगी। देखिए इन सबको आपको प्रोडक्ट लिखने आने चाहिए, दिक्कत हो जाती है नहीं तो। देखिए तीन एच है टोलुइन में, एक एच को छोड़ के दोनों एच को इससे रिप्लेस कर दो, इस वाले कंपाउंड से, ठीक है। कैसे, देखिए सी एच है, O C double bond O C H three, O C double bond O C H three. अब देखिए गौर से, इतने से जब मैंने रिएक्शन कराई तो मेरा ये बन गया। अब जब ये H three O positive acidic hydrolysis हो रहा है, देखिए ओ नेगेटिव है इसमें ज़्यादा, सी और ओ में ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, अपने पास ले लेगा इलेक्ट्रॉन और इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाते हैं, है ना। तो जो H positive है इस पे चला जाएँगे, यहाँ और यहाँ, समझ में आया, और इस पे जुड़ जाएँगे आपके O H and O H, ठीक। तो ये बॉन्ड जब ब्रेक होगा तो एक तो ये बन गया C H three C double bond O O H, एक ये C H three C double bond O H two, और ये क्या बन गया इधर, ये बन गया आपका सी एच तो था, एक ओ एच, एक ये ओ एच। अब एक कार्बन पर दो ओ एच ग्रुप अनस्टेबल होते हैं, तो अगेन ये एच टू ओ रिलीज कर देता है। ये एच टू ओ निकल के यहाँ पे क्या बन जाएगा, देखिए अब गौर से देखिए बहुत, सी एच, ये एक बॉन्ड ये, एक बॉन्ड ये, double bond O and O, क्या बना ये बेंजल्डिहाइड। समझ में आया इटार्ड रिएक्शन। इस तरह से आप थोड़ा शॉर्टकट वे भी आप यूज कर सकते हो कि यार कैसे बनता था इटार्ड रिएक्शन प्रोडक्ट इस तरह से। तो I hope guys आपको सारी की सारी जो कहानी थी वो समझ में आई है, and option B is your correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following reaction will yield benzaldehyde as a product. इसमें मैं पहले से देखता हूँ, एक एक चीज आपको थोड़ा बहुत समझा दूँगा शॉर्ट में ताकि आपको समझ में आ जाए। पहला हो गया आपका ये benzoic acid C W H हो गया, और इसकी रिएक्शन आपकी S O C L two quinoline के साथ कराई। देखिए S O C L two देखते ही और यहाँ पे ओ एच देखते ही आपको ये समझ में आना चाहिए कि ओ एच को डायरेक्ट रिप्लेस कर दो यहाँ पे सी एल से। देखिए क्या होता है, अगर आपका कोई भी यहाँ एक एक्स कंपाउंड है, ये जैसे ये पार्ट है, और उसमें ओ एच जुड़ा हुआ है, तो चाहे आपको पी सी एल थ्री दे दो, है ना, plus C L two for example, P C L five दे दो, इस टाइप का कुछ भी देखिए, आपको सोचना नहीं है क्या लिखा हुआ है। S O C L two दे दो, P plus C L two दे दो, इस टाइप कुछ भी है ना, आपको ओ एच को हटा के सी एल से लगा दो, ठीक है। जैसे H O H water, in fact water भी करूं मैं तो वाटर भी एच सी एल में कन्वर्ट हो जाएगा। Similarly H two S O four के भी जितने ओ एच है एच सी एल से रिप्लेस हो जाएँगे। आर ओ एच है उसको आर सी एल से कर दो, आर सी डब्ल्यू एच है जैसे इस केस में तो इसको R C double bond O C L से कर दो। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में आनी चाहिए, ठीक है। ये जब करा तो मैंने ये कह दिया ये सी डब्ल्यू एल हो गया। Again H two P D और बी एस ओ फोर के साथ रिएक्शन कराई तो ये आपकी हो गई रोजनमंड रिडक्शन, और ये आपका हो गया रिडक्शन होगा। तो इसमें रोजनमंड रिडक्शन में क्या हो जाएगा, सिंपल आपको पता है, ये बॉन्ड ब्रेक हो गया, दोनों तरफ एच एच जोड़ दो। ये भी है ट्रिक, मैंने हाइड्रोजनेशन पे एक कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, पूरी गाथा लिखी हुई है उसमें, हर कुछ ऑप्शंस हैं, सबको उसमें समझाया हुआ है आपको। तो ये क्या हो गया एच सी एल, तो बेंजल्डिहाइड बन गया। ओके गाइस, सो मुझे ये पता लग गया जो मेरा ए इसमें है ये भी बेंजल्डिहाइड दे रहा है, तो ये मेरा करेक्ट है। देखिए मल्टीपल ऑप्शंस है, ठीक है, अब दूसरा पूछा हुआ है अगेन, ये आपका अल्कोहल दे दिया और इसको कहा है कि क्या ये कन्वर्ट कर पाएगा C H two O H है, C R O three H two S O four के साथ इसकी रिएक्शन कराई है और अब पूछा गया है कि हम ये बताओ भैया क्या होगा। देखिए सिंपल सिंपल ये रिएक्शन क्या है, कंप्लीट ऑक्सीडेशन है। ये एक सी आर ओ थ्री है, देखिए क्रोमियम बेस्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स पे मैंने प्रॉपर वीडियो बनाई हुई है, उसको जरूर देखें गाइस, मैंने बहुत अच्छा उसमें सब कुछ कवर्ड है। देखिए सी आर ओ थ्री क्या है, इसमें जो क्रोमियम है मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट में इसमें सी आर, ठीक है, कैसे देखिए C R minus three into two equals to zero, यानी सी आर इसमें प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में, जो कि इसकी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट है। अगर आप क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखोगे आउटरमोस्ट शेल को, तो three D five four S one होता है, यानी मैक्सिमम पाँच इलेक्ट्रॉन निकाल सकता है, यानी C R six plus six लिख लो। तो यानी ये क्योंकि मैक्सिमम अपनी उसमें ऑक्सीडेशन ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो ये क्या एक बहुत अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है बेसिकली खुद का। इसको अब क्या है, ये इसके बाद इलेक्ट्रॉन्स डोनेट नहीं कर सकता, अब इसे इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, इसको इलेक्ट्रॉन्स की भूख है अब, तो ये दूसरे को बहुत अच्छी तरीके से ऑक्सीडाइज करके खुद का रिडक्शन करा लेगा, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स है। तो इसमें क्या है, जो अल्कोहल को क्या करता है, डायरेक्टली ये एसिड्स में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। इसको मैंने अगेन मैं बता रहा हूँ, क्रोमियम बेस्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स पे मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसको सर्च करना, chromium based oxidising agents Avesh chemistry, आप चैनल पे सर्च कर लें। तो सिंपल ये एक सी एच है, तो बस यहाँ सी डबल ओ एच हो जाएगा, ठीक है। बेंजोइक एसिड हो गया, जो कि आपका करेक्ट आंसर नहीं है, इसमें बेंजल्डिहाइड बनाते ये नहीं हुआ। अगेन ये ऑप्शन दिया हुआ है और इसका क्या है, N A B H four again P C C के साथ रिएक्शन करा रहे हो एंड ओ सी एच थ्री, ठीक है। देखिए जो N A B H four है आपका, ध्यान देना, जो N A B H four है ये सिर्फ और सिर्फ जो आपका एक, पहली बात तो एक रिडक्शन, रिडक्शन, रिड्यूसिंग एजेंट है। ये रिड्यूसिंग एजेंट आप समझो कि नॉर्मल रिड्यूसिंग एजेंट है when we compare it with lithium aluminium hydride, ठीक है। तो अब इसके साथ ये बेसिकली क्या करता है, ये रिड्यूस कर सकता है आपका एल्डिहाइड को रिड्यूस कर देगा, कीटोन्स को रिड्यूस कर सकता है टू Alcohols ऑब्वियसली, है ना, या एसिड क्लोराइड्स को कर सकता है जैसे सी ओ सी एल हो गया, ठीक है, एनहाइड्राइड्स को कर सकता है, ठीक है, समझ में आया। लेकिन जो इसके इनको तो कर सकता है, इसके अलावा किन को नहीं कर सकता, जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड्स को रिड्यूस नहीं कर सकता to may be even aldehyde में भी, या है ना उनमें भी नहीं कन्वर्ट कर सकता, या कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव्स हो गए जैसे लाइक अमाइड्स हो गए, आर जैसे C double O N H two, या एस्टर हो गए जैसे ये हो गया, इनको रिड्यूस नहीं करता, समझ में आया। तो जैसे ही आपने N A B H four किया फर्स्ट स्टेप पे, तो यहीं पे इसकी नो रिएक्शन, कुछ नहीं रिएक्शन देगा, पीसीसी तो है ही नहीं, समझ में आया। तो इसका मतलब ये भी आपका बेंजल्डिहाइड नहीं देगा। अगेन जो अगला स्टेप है ये वाला मैंने बताया था आपको, इसमें जो टोलुइन से जब आपको कन्वर्ट करना रहता है बेंजल्डिहाइड में, है ना? ये इटार्ड रिएक्शन आप बहुत इजीली कर सकते हो। इटार्ड रिएक्शन में क्या है आपका? सी आर ओ थ्री और आपका एन एसिटिक जो एनहाइड्राइड है, उसके साथ आपकी रिएक्शन होनी होती है। यानी C S three C double bond O O C double bond O C S three और बाद में एस थ्री ओ पॉजिटिव के साथ हाइड्रोलिसिस हो जाएगा बेसिकली एसिडिक हाइड्रोलिसिस तो मैंने आपको इसमें बताया था, ये कन्वर्ट हो जाता है, उसकी ट्रिक भी बताई थी अगर आपको कि जैसे सी एच है, दो एच और हैं इसके, इनको हटा के ये वाला जो पॉट है ना, ये जोड़ दो O C double bond O C S three तो O C double bond O C S three कहा था, और फिर एच थ्री ओ पॉजिटिव है, वो नेगेटिव बेसिकली ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इस पर ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस पर कम है तो इस पर देखिए एच पॉजिटिव चला जाएगा और इस पर ओ एच चले जाता है। एच पॉजिटिव ओ एच तो ये तो आपका बना देगा C S three C W H C S three C W H ये वाला पार्ट क्या बन जाता है? ये वाला। सी एच दो ओ एच हो गए इसमें। एक कार्बन पे दो ओ एच अनस्टेबल होता है तो वाटर निकाल लेगा। और ये क्या बना देगा यहाँ पे? बेंजल डिहाइड सी एच ओ तो ये भी आपका ये जो है बना रहा है बेंजल डिहाइड तो इसका मतलब ए एंड डी यानी option C is your correct answer. I hope guys आपको समझ में आएँगे, सारे ऑप्शन समझ में आएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Match list one with list two. Now guys एक बात ध्यान दीजिए, ये सारी जो रिएक्शन दी हुई है इसमें आपको कुछ ऐसा कुछ खास मैकेनिज्म याद नहीं करनी, बस इन रिएक्शंस को याद रखना है, क्योंकि ये रिएक्शन में बहुत बार डायरेक्ट पूछी गई है, ठीक है। इसमें मैकेनिज्म में जाओगे तो आपको दिक्कत हो जाएगी। हालाँकि मैक्सिमम इन पे मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ, पी वाई क्यूज अगर आप अल्कोहल ईथर फिनोल इन सब की देखोगे, इसमें भी मल्टी बहुत बार आपको इन पे क्वेश्चन मिल जाएँगे, and that is why we do basically P Y Qs. So इनकी सबको हैबिचुअल हो जाए कि क्या पूछे जाने वाला है, ठीक है। तो जो मैच लिस्ट वन हमें करना है लिस्ट टू से, पहला अगर आप ऑप्शन देखोगे इसका ओ OH है और यहाँ पे सी एच ओ के साथ देखिए ऑर्थो पोजीशन पे सी एच ओ जोड़ा है, तो आपको देखते ही समझ में आ जाना चाहिए कि ये रीमन टीमन रिएक्शन है आपकी। रीमन टीमन रिएक्शन में क्या होता है कि जैसे फिनोल हो गया आपका और आपकी C H C L three chloroform और एक्वस एन ए ओ एच के साथ इसमें रिएक्शन हो जाती है, ठीक है। और वाया डाइक्लोरोकार्बीन इंटरमीडिएट, ठीक है, सी सी एल टू, ये दो इलेक्ट्रॉन्स हैं आपका यहाँ पे ऑर्थो पोजीशन पे बेसिकली इस पोजीशन पे सी एच ओ जुड़ जाता है, समझ में आपको। तो इसको बोलते हैं रीमर टीमन रिएक्शन, डायरेक्ट आपको देख के समझ में आनी चाहिए। तो इसका मतलब जो ए का ऑप्शन तो हो गया यहाँ पर फोर, ठीक है, ए का ऑप्शन फोर है, तो अब ये देखो ए फोर ए फोर ये तो आप हटा दो, अब देखने की जरूरत ही नहीं है इसमें, ऐसे ही आपको ऑप्शन काट के देखने पड़े। दूसरा है इससे डायरेक्ट आपने देखिए सिंपल फिनोल से आपको डायरेक्ट बेंजीन में कन्वर्ट करना है। गाइस बहुत इजी रिएक्शन है, मैंने बहुत मल्टीपल इस पे वीडियोस भी बनाई हुई है, अब नेम रिएक्शन है ये क्या इस पे भी बनाई हुई है। देखिए सिंपल क्या है, जब फिनोल से आपको बेंजीन में कन्वर्ट करना होता है ना तो जिंक डस्ट डाल देनी होती है उसमें, ठीक है। जिंक डस्ट डाल दोगे तो ये हट जाएगा और यहाँ पे एच जुड़ जाएगा। इसमें कुछ नहीं है गाइस, बस आपको पता होना चाहिए। जिंक डस्ट डाल दोगे तो फिनोल से बेंजीन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब जो बी है, बी ऑप्शन थ्री, तो यानी ये भी आपका ऑप्शन यहाँ कट गया, बी और थ्री हो गया। सी हो गया आपका, अगेन फिनोल से आपको इसमें कन्वर्ट करना है क्विनोन में। इसको क्या बोलते हो आप? क्विनोन। तो क्विनोन को जब आपको इसमें कन्वर्ट करना है, देखिए इसमें क्या होता है, ये बॉन्ड हो गए और double bond O, double bond O, इसको क्या बोलते हो? क्विनोन। सो बेसिकली ये पैरा बेंजोक्विनोन है, ठीक है। और अगर एक ऐसा भी आ, इसमें बनता है, देखिए ऐसे, ये दो अल्टरनेट पोजीशन हो गए हैं और एक डबल बॉन्ड ओ, एक ये डबल बॉन्ड ओ, तो इसको क्या बोलते हैं आप? ऑर्थो बेंजोक्विनोन। ओके, तो इसमें सिंपल क्या है, देखिए जब आप सोडियम डाइक्रोमेट के साथ इसमें रिएक्शन कराते हो H two S O four की प्रेजेंस में, तो बेंजोक्विनोन बनेगा, ठीक है। या जैसे इस टाइप के बना दो या इस टाइप का बना दो, जोन सा भी आपका पूछा हुआ है वो हो जाएगा। तो क्या है, N A two C R two seven H two S O four benzoquinone बनाना है, ये ध्यान रखना आप गाइस, समझ में आया। चलो ये हो गया फिलहाल सी का मेरा इसमें हो गया ऑप्शन नंबर टू। अब ये कट गया, ये ऑप्शन है। तो अब मैं लास्ट ऑप्शन देखते हैं समझने के लिए। ऑब्वियसली डी का फर्स्ट ही हो गया, तो लेकिन देखिए क्या होगा जब फिनोल की रिएक्शन आप O H B R two in the presence of C S two दे रहे हो, तो इसमें क्या हो जाता है, देखिए अब ये B R two in the presence of C S two. अब एक बात गौर से देखिए गाइस, यहाँ सी एस टू के बजाय आपको क्लोरोफॉर्म भी दे दिया जा सकता था, या फिर इसके बजाय आपको यहाँ एच टू ओ भी दे दिया जा सकता था। इन दोनों के केस में तो एक तरह के प्रोडक्ट बनेंगे, और बी are to और एच टू दे दिया, इसके केस में डिफरेंट प्रोडक्ट बनता है। इस बात को आप ध्यान रखना, ठीक है। तो अगर ये है B R two C S two या B R two C S C L three, तो आपका ऑब्वियसली ब्रोमिनेशन होगा, लेकिन किस तरह से बनेगा, या तो देखिए ये है ना, या तो इस पे या इस पे, बी आर या तो इस पे जुड़ जाएगा या फिर बी आर मेरा इस बी आर पे जुड़ जाएगा, ठीक है। इस तरह के आपके प्रोडक्ट बन जाएंगे। लेकिन लेट जस्ट सपोज, फिलहाल तो देखिए इसके अकॉर्डिंग जो आपका यहाँ पे मैच हो रहा है, लेकिन अगर सपोज आपको ये ना दिए होने के बजाय एच टू दे दिया हो जाता, तो उस केस में आपका क्या प्रोडक्ट बन जाता, देखो आप ओ एच, ये जो तीनों की तीनों पोजीशन बनती है ना गाइस, ये, ये एंड ये, सब पर बी आर जोड़ दो, उस केस में ये प्रोडक्ट बन जाएगा, तीन ब्रोमीन। उसके इस सी एस टू या C S C L T case में क्या बनता, एक बी आर. तो यहाँ डिफरेंस आ जाता है, इस पे भी क्वेश्चन अच्छे बनते हैं। तो फिलहाल जो आपका ऑप्शन ए है is your correct answer. Next question देखते हैं।
The major product P of the given reaction is M E मतलब मिथाइल ऑब्वियसली लोन पेयर इस पे एच पॉजिटिव दिया हुआ है ऑब्वियसली अटैक करेगा और कोई यहाँ पे अटैक नहीं कर सकता। तो यहाँ पे आपका M E M E O H two बन गया और एक ये M E O H two के साथ पॉजिटिव चार्ज है तो ये निकल गया H two O leaving behind a positive charge in this position तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ एक पॉजिटिव चार्ज अब क्या होगा? इसमें रीअरेंजमेंट्स होंगे इंटरनल तो यहाँ मिथाइल शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है? अब देखिए ये सेकेंडरी पोजीशन है, मिथाइल शिफ्ट अगर मैं करता हूँ यहाँ पर तो ये क्या हो जाएगा? इधर इसका जो सेकेंडरी कार्बोकेटायन था, सेकेंडरी कार्बोकेटायन से अब ये बन गया tertiary and which is more stable than secondary, ठीक है? अब जब ये बन जाता है, अब इसके बाद इसे कहीं नहीं जाना, ये स्टेबल है, बस सिंपल हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा। ओके, सो क्या बन जाएगा यहाँ पर? अब आपका डबल बॉन्ड इधर बन गया आपका डबल बॉन्ड। ऑब्वियसली गाइज ये तो इजी क्वेश्चन था, है ना? तो इस तरह से आपका आंसर आ गया। तो ऑप्शन नंबर जो सी है is your correct answer. Next question देखते हैं। The major product of the following reaction contains कितने नंबर ऑफ ब्रोमीन एटम्स। देखिए सिंपल है, ब्रोमिनेशन हो रहा है, B R two H new, B R two sunlight, कुछ भी लिख दो। देखिए जैसे एल्केन हो गया आपका, तो इसमें ध्यान रखिए जब एच न्यू और बी are to से रिएक्शन हो रही है तो जो S P three hybridise carbon है, इन पे जो भी एच होते हैं वो वन बाई वन आपके बी आर से रिप्लेस हो जाते हैं। जैसे ये हो गया, या फिर आपके जैसे सी एच है, एक बी आर और एच जोड़ तो यहाँ बी आर जुड़ गया। सिमिलरली ये सी एच थ्री है, एक सी एच टू करके एक एच को बी आर से रिप्लेस कर दिया, सी एच को एक एच को हटा के फिर से बी आर कर दिया। तो ऐसे मल्टीपल आपके ब्रोमिनेशन के प्रोडक्ट बनते हैं। लेकिन इन ब्रोमिनेशन we know जो भी कि आपके मोनोब्रोमिनेटेड प्रोडक्ट्स होते हैं आर जनरली मोर स्टेबल, ठीक है। फर्दर के तो जो आपके कंपाउंड्स हैं वो बनते रहेंगे। जब मैं ये कहूंगा कि कितने आपका ब्रोमिनेटेड प्रोडक्ट बन सकते हैं तो मैं सबको बना के काउंट करूंगा, ठीक है। जैसे इसमें भी, आ, जैसे इस पर्टिकुलर कंपाउंड में देखो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज जो कार्बन है सिर्फ एक तो ये है और एक ये है, समझ में आपको, एक तो ये है और ये है। और इनमें भी जो मोनोब्रोमिनेटेड प्रोडक्ट होगा वे जनरली मेजर प्रोडक्ट होते हैं, वे ज़्यादा स्टेबल होते हैं, वे ज़्यादा क्वांटिटी में बनते हैं। तो ये तो मैं हो गया कि जब मेरी मेजर प्रोडक्ट की बात हुई, इर्रेस्पेक्टिव हो कि यहाँ पे कितने एच हैं, यहाँ पे जैसे तीन एच है, यहाँ पे दो एच है, मुझे एक मोनोब्रोमिनेटेड प्रोडक्ट बनाना है, ठीक है, वो ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो अगर अब आप एक चीज़ ध्यान दो तो मैं ये डायरेक्ट बोल सकता हूं कि मोनोब्रोमिनेटेड जो इसमें होगा वो एक ही मेरा बी आर जुड़ेगा, वन बी आर एटम. पहली बात तो यहां से आप डायरेक्ट लगा सकते हो, लेकिन फिर भी मुझे पता होना चाहिए कि मेरा क्या प्रोडक्ट बनेगा। सपोज किसी क्वेश्चन में पूछ लिया ये वाला बनेगा या ये वाला बनेगा। अब यहाँ पे आ जाता है आपका फिर radical mechanism. We all know कि जब भी आपका जैसे ये इसको मैं पार्ट को ले लेता हूँ, इसमें जब भी आपका बनेगा तो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है, तो अगेन जो बी आर रेडिकल बनेगा वो यहाँ पे बॉन्ड बना देता है इस तरह से। तो मैं सिंपल फ्री रेडिकल देख लेता हूँ, ये वाला सेकेंडरी है, ये वाला प्राइमरी है, ऑब्वियसली ये वाला ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। तो मैं सिंपल बी आर को कहाँ जोड़ दूँगा, यहाँ, ये बी आर बन गया और ये आपका प्रोडक्ट बन गया। इसका मतलब समझ में आया आपको? तो एक ब्रोमीन एटम आपका होगा मेजर प्रोडक्ट में। कंफ्यूजिंग था लेकिन यही सही आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रिएक्शन दी हुई है, in the given conversion the compound A is, A पूछा हुआ है। ये देखिए इस जो यहाँ पे कंपाउंड आपका ओ एच है, ये बी आर है, तो इसकी ऑर्गेनो लिथियम के साथ रिएक्शन कराई हुई है, ठीक है। ऑर्गेनो लिथियम हो गया, जैसे आपका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट होता है ऐसे ही ऑर्गेनो लिथियम हो गया। तो यहाँ पे इसका कैसा है देखिए, ये सी है, ये वाला नेगेटिव चार्ज है, ये एल आई पॉजिटिव चार्ज है, और इधर ये तीन सी एच थ्री इन्होंने जोड़ दिए। तो बेसिकली जो मेरी एक्टिव जो अटैकिंग स्पीसी है वो ये है। और एक बार और ध्यान रखिए ये बल्कि है, कहीं भी काम आ सकता है आपके ये, ठीक है। समझ में आना आपको ये जरूरी है कि ये बल्कि है बहुत। नाउ गाइज इस क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि बहुत बार स्टूडेंट को इसमें कंफ्यूजन रहता है, ये एक मेरा एक कंसेप्ट देखिए गाइज। देखिए जब भी आपका आर है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर आर एक्स मान लेता हूँ, और आप यहाँ पे एम जी और ईथर के साथ रिएक्शन करते हैं, तो आप यहाँ क्या बना लेते हो, आर एम जी एक्स, जहाँ पे आर नेगेटिव होती है अटैकिंग स्पीशी। सिमिलरली जब आर एक्स को लिथियम के साथ ऐसे ऑर्गेनो लिथियम बनाओगे आप, तो इसमें क्या हो जाएगी, जैसे R two C L I है फॉर एग्जाम्पल, इसके साथ क्या रिएक्शन हो जाएगी, आर नेगेटिव एल आई, समझ में आया? ये इसमें भी ये वाला बेसिकली अटैकिंग स्पीसी होगी, समझ में आएगा? इस, इस बात को ध्यान से देखें ना आप। इसका मतलब क्या हुआ, जो ये आर है मेरा कुछ भी हो सकता है। इवन अगर मैं ये बोलूं आपको बी आर और मैं इसको एम जी से रिएक्शन कराऊं, तो आप जनरली क्या बनाते हो, मैं सिर्फ आपके कंसेप्ट ब्रशअप करा रहा हूं। आप क्या करोगे, ये नेगेटिव चार्ज है, ठीक है, और एम जी और एक्स, ऑब्वियसली ये बी आर हो जाएगा। तो, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बना सेम टू सेम। जब आप इसकी reaction R two R three C L I के साथ करते हो तो सेम आपका ऑर्गेनो लिथियम बनेगा और यहाँ पे नेगेटिव एंटिटी हो जाएगी, ये नेगेटिव चार्ज हो जाएगा। समझ में आया गाइस? तो इस चीज में आपको यहाँ अब कंफ्यूज नहीं होना है कि जब मैं बी आर हटा के यहाँ नेगेटिव चार्ज लगा दूँगा तो आपको ये नहीं कहना है सर ये नेगेटिव चार्ज यहाँ पे क्यों आ गया, ये तो बी आर जुड़ा है। इसकी मैकेनिज्म एक बार आप देख लेना दोबारा से, लेकिन आपको फिलहाल इस क्वेश्चन में ये पता होना चाहिए। नेगेटिव एंटिटी है, यहाँ एक एसिडिक एंड चार्ज है और यहाँ बी आर है, दोनों के साथ रिएक्शन करा लेते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इससे कराओ इससे कराओ, दोनों हटाते हैं। लेट जस्ट सपोज इसमें एसिड बेस रिएक्शन करके इसने जो ये है यहाँ पे ओ नेगेटिव बना दिया और इसने बी आर को हटा के नेगेटिव बना दिया, ये एल आई हो जाएगा पॉजिटिव, है ना, यहाँ पे भी ऐसे हो गया ओ नेगेटिव एल आई। इतना समझ में आ गाइस, ये ऑर्गेनो लिथियम वाला बना दिया पार्ट। अब जब ये ओ नेगेटिव है, C double bond O सी डबल बॉन्ड ओ यानी CO2 के साथ रिएक्शन हो रही है, क्या होगा? ये अटैक करेगा या ये अटैक करेगा? This is in conjugation with this benzene ring. तो ये जो नेगेटिव चार्ज है इतना ज्यादा अवेलेबल नहीं है यहाँ पे, लेकिन नेगेटिव चार्ज यहाँ रिंग के डायरेक्टली डायरेक्टली ऊपर है। ये कहेगा भैया मैं इसको नहीं झेल सकता, इस नेगेटिव चार्ज को हटाओ, इसे मेरे ऊपर से निकाल के फेंको इसको। तो अब ये क्या करेगा, ये कहीं ना कहीं इस नेगेटिव चार्ज को हटाने की कोशिश करनी, तो इसका मतलब ये रिएक्शन करेगा। We know जैसे कार्बन है, डबल बॉन्ड ओ हो गया, ओ जो है यहाँ पे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है देन कार्बन, तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑब्वियसली ये हो जाती है, ये पे पार्शियल नेगेटिव, ये पार्शियल पॉजिटिव, तो ऑब्वियसली यहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक अटैक हो जाता है। ठीक है, जब यहाँ पर न्यूक्लियोफिलिक अटैक होगा तो ऑब्वियसली एक बॉन्ड इनमें से ब्रेक हो जाता है, और ये देखिए इस तरह से बन जाएगा सी बॉन्ड बना, डबल बॉन्ड ओ, एक ये वाला, और ये ओ नेगेटिव हो गया, बॉन्ड टूट गया था। ये अभी भी यहाँ नेगेटिव ओ नेगेटिव है, मौज ले रहा है, यहाँ पे कुछ नहीं कर रहा है। अब जब एच थ्री ओ पॉजिटिव के साथ हाइड्रोलिसिस हो रहा है तो ऑब्वियसली यार यहाँ पे क्या मिलेगा मुझे, एच पॉजिटिव ही मिलना है ना। तो क्या हो जाएगा, बस मुझे ये करना है, ओ नेगेटिव को हटा के एच पॉजिटिव जोड़ना है, तो ओ नेगेटिव एच पॉजिटिव, और इसका मतलब मेरा एक बन गया। तो अगर जब आप इंटरमीडिएट की बात कर रहे हैं, ए, ए ने जब इससे रिएक्शन करा था, ये वाला ए, यानी ये ए हो गया, तो ए क्या है और नेगेटिव है, लिथियम जोड़ दो गाइस, कुछ नहीं, सिंपल। तो जो आपका ऑप्शन क्या हो गया correct, option number B is your correct answer. I hope guys आपको ये सारे जो कंसेप्ट्स हैं वो समझ में आएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। Okay, so B is your correct answer. Next question देखते हैं। Given below are two statements. Statement one, phenols are weakly acidic, और स्टेटमेंट टू दिया है therefore they are freely soluble in NaOH solution and are weaker acids than alcohols and water. अब इसको देखिए, देखिए वीकर एसिड या स्ट्रोंगर एसिड ये सब बेसिकली रिलेटिव होते हैं। मैं वीक एसिड हूं इन कंपैरिजन टू दूसरे के, और स्ट्रोंगर एसिड हो सकता हूं in comparison to other compounds. लेकिन इन जनरल जब आपकी पीके वैल्यूज देखते हैं, तो जब आप रिएक्शन होते हैं तो उसमें भी एक फाइनल आप देख सकते हो कि अच्छा ये वीक एसिड है, इसमें एसिडिक कैरेक्टर कम है और इस कंपाउंड में एसिडिक कैरेक्टर ज़्यादा है। लेकिन फिर भी अगर मैं एक कंपाउंड को दूसरे कंपाउंड से रिएक्शन कर रहा हूँ, उसमें तो मैं जरूर कंपेयर कर सकता हूँ कि ये वाला इससे ज़्यादा एसिड, ये ओवरऑल वीक एसिड है, लेकिन at least it is stronger than this compound, तो ये वाला कंपाउंड बन जाता है। ठीक है, तो फिनोल्स आर वीकली एसिडिक, ये सबको पता है कि इन जनरल देखिए फिनोल एक अल्कोहल वाला हो गया, तो ये जनरली एक वीकली वीक एसिडिक हो जाता है। लेकिन ये ऐसा क्यों हो जाता है, पहले उसको आप देखिए। देखिए क्या होता है कि जब आप कोई आपका फॉर एग्जांपल आर ओ एच मान लेता हूँ समझाने के लिए, और ले-, जैसे यहाँ एन ओ एच ले लिया, ठीक है, तो अब क्या हो जाएगा कि आर ओ एच यहाँ पे सपोज मैं एसिड मानता हूँ, एसिड कौन जो कि एक प्रोटॉन दे सकता है, आर ओ नेगेटिव है तो या एच पॉजिटिव है इजीली ये दे सकता है। लेकिन किस, कितना इजीली उस पर डिपेंड हो जाता है इसका स्ट्रोंगनेस और वीकनेस तो आर ओ एच है सपोज़ ओ एच ने इसका एक नेगेटिव एक प्रोटॉन ले लिया, ठीक है तो ये आर ओ नेगेटिव बन गया। ऑब्वियसली यहाँ पे एन ए पॉजिटिव लिख लो और एच टू बन जाएगा, वो अलग चीज़। अब ये बन गया आपका बेस अब ये अगर वीक एसिड है तो it should be a strong base and अगर ये स्ट्रॉन्ग एसिड है then it should be a weak as weak base ठीक है, ये वाला कंसेप्ट चलता है। अब एक बात आप इसको ये होल्ड पे रखिए और इसमें देखिए कि जब मैं फिनोल की बात करता हूँ we know कि जितना ज़्यादा, जब ये देखिए, जब इसने प्रोटॉन को निकाला तो यहाँ पे ये मेरा फिनोक्साइड आयन बन गया और जितना ज़्यादा स्टेबलाइज या मेरा ओ नेगेटिव हो जाएगा, उतनी ज़्यादा इजीली ये प्रोटॉन दे सकता है। लेकिन इसमें अब एक बात आप देखिए, फिनोक्साइड आयन है तो बेसिकली ऑक्सीजन पे मेरा नेगेटिव चार्ज होना चाहिए और इस नेगेटिव चार्ज ही बेसिकली आगे जो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहिए। लेकिन इसमें कैच हो जाता है। इस पर्टिकुलर इस कंपाउंड में इसके अगर आप मल्टीपल रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स देखेंगे, रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड होगा तो ये वाला टके यहाँ पे बन गया। समझ में आया गाइस? तो अगर आप इसको देखें मल्टीपल अगर रेजोनेंस इसके स्ट्रक्चर्स आप बना के देखते हो तो ये देखिए इस तरह से बन जाएगा। ये यहाँ पे नेगेटिव, फिर दूसरे ये यहाँ पे अटैक करेगा तो इधर आपका इधर नेगेटिव हो गया, और फिर से ये इस तरह से करेगा तो एक तीसरा आपका ये यहाँ पे नेगेटिव हो गया, एंड अगेन जब ये यहाँ पे बन जाएगा तब वापस इधर पहुँच जाएगा। तो अगर आप ओवरऑल देखते हो, इन पूरे रेजोनेंस स्ट्रक्चर इसका देखते हो, तो यहाँ पे जो नेगेटिव चार्ज है ओवरऑल यहाँ पे बन रहे हैं, समझ रहे हो, पूरी रिंग पे फैला गया है और ज्यादातर ये जो कार्बन है इस पे ज्यादा नेगेटिव चार्ज है। अब एक बात देखिए, जब कार्बन पे नेगेटिव चार्ज है एंड ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज होता है, इसमें ज्यादा न्यूक्लियोफिलिक क्या होगा, मतलब कौन ज्यादा अटैक करेगा रिएक्शन में? ऑब्वियसली कार्बन। देखिए ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये इलेक्ट माइजर है बेसिकली, कंजूस है, ये अपने नेगेटिव चार्ज को, यानी नेगेटिव चार्ज को अगर आप पैसे मानो तो कंजूस आदमी या कोई भी अब पैसे नहीं देना चाहता, वो अपनी तरफ रख खींचना चाहता है। वो कहेगा भैया मुझे नहीं देने अपने पैसे, मैं तो अपने पास ही लूँगा, मैं तो, मैं तो अपना पेट भरना है। ये कहेगा भाई तू एक काम कर यार, तू तू ले ले यार, मेरी तरफ से ले ले तू, इससे मत ले। ऑब्वियसली तो यहाँ पे जो कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आते हैं ना, तो ये बेसिकली रिएक्शन में अटैक कर जाते हैं। तो ऐसे जब आप मल्टीपल रिएक्शंस देखते हो ना, जैसे फिनोल से आप, आप कन्वर्ट कर देते हो, आप जैसे रीमन टीमन रिएक्शन होती है, तो उसमें जैसे क्या होता है, जब आपने देखा होगा रिएक्शन करते हो फिनोल से, तो यहाँ पे वो सी एच ओ जुड़ जाता है। तो जनरली इसी वजह से, क्योंकि ये जो नेगेटिव चार्ज है यहाँ पे एंटिटीज जो होती है ये ज़्यादा रिएक्टिव होती है, ठीक है। तो इसी वजह से क्या होता है कि जो ये ओ एच ओ नेगेटिव है, बेसिकली ओ, ओ पे नहीं होता, समझ रहे हो? इसको थोड़ा सा अगर आपको और समझना है, मैं आपको इस तरह समझाता हूँ। जैसे C S three C double O O H है कार्बोक्सिलिक एसिड, इसमें भी ऐसा हो जाएगा कि ओ एच निकालेगा, है ना, तो C S three C double bond O O negative पे आ जाता है। लेकिन अगर आप इसके रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स देखते हो ना, तो C S three C O negative, यहाँ डबल बॉन्ड ओ आ गया, तो दोनों में जो नेगेटिव चार्ज है यहाँ पे ऑक्सीजन पे ही है, तो इसका मतलब ये ऑक्सीजन पे ही है, तो ये इजीली यहाँ पे स्टेबलाइज रहता है, आगे कुछ अटैक करेगा तो ये करेगा, मतलब, अ, एच अट्रैक्ट भी करेगा तो यही करेगा। लेकिन इस केस में क्या हो जाता है, कार्बन पे वाला जो पोजीशंस होती है वो ज्यादा रोल प्ले करती है, ठीक है। तो इसलिए मैं, मैं कह देता हूँ कि ये वाला जो है इससे ज्यादा हो जाता है, ये बेसिकली ज्यादा, ज्यादा एसिडिक है ये इससे। इतना समझ में आपको समझने के लिए कि कार्बन पे नहीं है, इसमें कार्बन पे ज्यादा है, ठीक है। तो मैं ये कहता हूँ हाँ भैया समझ गया मैं कि ये वीक एसिड हो गया। लेकिन अच्छा एक बात अब और देखिए कि फिनोल्स आर वीकर एसिड, ठीक है, स्टेटमेंट इज करेक्ट, लेकिन therefore they are freely soluble in NaOH। Weak acid को आप एक स्ट्रॉन्ग बेस के साथ रिएक्शन करते हैं तभी आपका यहाँ से स्ट्रॉन्ग बेस और इससे वीक एसिड बनता है, ठीक है। तो NaOH is a strong base, तो ये इसके साथ इजीली सोल्यूबल हो जाएगा। ये पार्ट तो आपका सच हो गया। And are weaker acids than alcohols and water, this is basically incorrect. कैसे, वो देखिए आप, जब मैं आर ओ एच और एच ओ एच को देखता हूं तो इसमें तो जब एच निकला नेगेटिव, इसमें एच निकला, इसमें ये नेगेटिव। अब ये जो स्टेबलाइज हो रहा था, देखिए ऑक्सीजन पे जब ये देख रहा था मैं, ये नेगेटिव चार्ज, मैंने क्या कहा, ऑक्सीजन को आप समझे अच्छा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, ये कंजूस है, ये कहेगा कि मेरे पास कम पैसे हैं, सॉरी जो है मैं देना नहीं चाहता किसी को, ऑक्सीजन वैसे भी देना नहीं चाहता किसी को, लेकिन फिर भी क्या होगा कि जब ये नेगेटिव चार्ज है ये पूरे में स्टेबलाइज हो रहा है रिंग पे, जितना ज्यादा स्टेबलाइज हो जाएगा, समझ में आया, उतना इजीली ये प्रोटॉन लूज करने की कोशिश करेगा। देखिए ओवरऑल मैंने आपको पहले बताया था कि स्ट्रोंगर एसिड वीकर एसिड ये रिलेटिव कंसेप्ट्स होते हैं, ठीक है। तो जैसे दिस इज बेसिकली जो फिनोल है वो वीकर एसिड है देन कार्बोक्सिलिक एसिड, लेकिन स्ट्रोंगर एसिड है देन दीज गाइस, क्योंकि इसमें स्टेबलाइज हो जाता है तो ये प्रोटॉन इजीली निकाल देगा। लेकिन इसमें ऑक्सीजन पे अगर आप कंपेयर करोगे नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेटेड है, ये कहीं स्टेबलाइज नहीं हो रहा रेजोनेंस की वजह से, इसलिए ये ऑब्वियसली निकाल लेंगे, लेकिन इस, इसकी जितनी जल्दी नहीं निकाल पाएंगे, इसमें नेगेटिव चार्ज कंसंट्रेटेड है एक पे, इसमें पूरी रिंग पे डिवाइड हो गया, समझ आया? तो नेगेटिव चार्ज हो गया तो रिएक्शन ज्यादा प्रीफर होती है उसमें। तो दैट इज वाई दीज जो ये फिनोल हो गया ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग है then R O H, stronger acid है then R O H and H O H. तो स्टेटमेंट टू है वो इनकरेक्ट हो गया। तो जो आपका ऑप्शन नंबर सी है दिस इज करेक्ट आंसर। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है लेकिन गाइज ये जरूर समझें, ये अच्छे कंसेप्ट हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
In the given reaction, देखिए ये आपका एक ओ OH है, अल्कोहल है, और ये नंबर ऑफ कंपाउंड्स के साथ दिया हुआ है, डायरेक्ट लिखना है बस। देखिए K two C R two seven, again मैंने chromium based oxidising, oxidising agents पे वीडियो बनाई गई है। ये सारे के सारे जो C R O three, K two C R two seven, ठीक है, एस, आ, जो बिल्कुल जितने भी आपको कंपाउंड चाहिए ना सब पे मिल जाएगा आपको, वीडियो जरूर सर्च करना। देखिए K two C R two seven is a good oxidising agent और ये अल्कोहल को, देखिए अल्कोहल को कन्वर्ट कर सकता है टू दी मैक्सिमम, ठीक है। आ, तो बेसिकली अगर कीटोन में कन्वर्ट हो पा रहा है तो इट कैन कन्वर्ट कीटोन, अगर एल्डिहाइड है तो इट कैन एल्डिहाइड के बाद ये कन्वर्ट कर सकता है उसको कार्बोक्सिलिक एसिड में। एक कुल मिला के जो कैच होता है इसमें वो ये है कि देखिए जैसे C H H H and H, मैं अगर इसका ऑक्सीडेशन करता हूँ तो वन बाई वन एक एक एच ओ एच में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो सी एच एच एक बार ऑक्सीडेशन करा तो एच को ओ एच में कन्वर्ट कर दिया, दोबारा मैंने इसका ऑक्सीडेशन किया तो एक एच दोबारा से इसका ओ एच में कन्वर्ट हो गया। ना क्योंकि एक कार्बन पे दो एच अनस्टेबल है तो एच टू निकल जाता है, तो ऑब्वियसली ये किसमें चेंज हो जाएगा, ऐसे सी एच एच तो ये रहे और ये एक बॉन्ड ये, एक बॉन्ड ये ओ, डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, बेसिकली कार्बोनिल कंपाउंड में ये आर हो सकते हैं, कीटोन हो सकते हैं, ठीक है। अब अगेन एक एच फिर से ओ एच में कन्वर्ट कर दें तो ये इस बार कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो गया। अगेन आगे बहुत एक्सट्रीम कंडीशन में फिर से ऑक्सीडेशन हो सकता है इसका, तो ये इसका सी डबल बॉन्ड ओ एक ओ एच पे फिर कर दें, अगेन वाटर निकल जाएगा और ये C double bond O and O C O two finally बन सकती है। अब, अब इसको गौर से देखिए, एक एक एच कन्वर्ट हो रहा था, लेकिन अगर सपोज यहाँ पे ये दोनों जो एच हैं आर होते मेरे, तो मेरी रिएक्शन यहीं रुक जाती, इनमें से एक एच होता सिर्फ, तो जब ये रिएक्शन थी, ठीक है, ये लेट जस्ट सपोज ये, ये यहाँ पे रुक जाती कार्बोक्सिलिक एसिड पे, तो डिपेंडिंग अपॉन कितने मेरे एच है ओ एच और क्यों, अगर मेरा एक्सट्रीम गुड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है उसके केस में बात कर रहा हूँ। अब अगर ये सारा कंसेप्ट आपको समझ में आया है तो अगर इसको देखो, इसमें पहले नंबर ऑफ जो, अ, बेसिकली, अ, जो ये कार्बन है, एक ओ एच, इस पे एक एच जुड़ा हुआ है, इसके अलावा ये सी ए, ये सी है। बस आपको जब K two C R two O seven के साथ कर रहे हो तो इस एच को ओ एच में कन्वर्ट कर दो बेसिकली, ठीक है, ओ एच एंड ओ एच। जैसे मैंने बताया एक कार्बन पर दो एच अनस्टेबल होते हैं, वाटर निकाल दो, तो ये जब बन जाता है इस तरह से ओ डबल बॉन्ड ओ, ये एक बॉन्ड ये, एक बॉन्ड ये, एक ओ, ये double bond O, basically ketone बना दिया आपका, ठीक है, आगे रिएक्शन नहीं बढ़ सकती। अब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन कराई तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में बेसिकली ये क्या है, ये वाला हो गया सी सिक्स एच फाइव है तो नेगेटिव एंटिटी होगी, एम जी बी आर हो गया। अब ये अटैक करेगा यहाँ पर और ये बॉन्ड खुल जाएगा, सबको पता है, ठीक है। अब इसमें ये क्या हो जाएगा, मैं इसमें ये एक तो ये हो गया रिंग, ये वाला, ये ओ नेगेटिव हो गया और इस रिंग ने यहाँ अटैक किया था, ये वाला आपका बेंजीन ये वाली रिंग हो गई। बाद, बाद में आपका H2 हो रहा है से रिएक्शन, तो मैं डायरेक्ट यहीं लिख देता हूँ, O नेगेटिव है तो H2O से H ले लेगा, ठीक है, और यहाँ पे मैं H बना देता हूँ, तो ये बेसिकली OH हो गया। इतना समझ में आया गाइज आपको? नाउ अब हो रही है H आयन के साथ रिएक्शन। अगेन गाइज वही लोन पेयर है, ये अटैक करेगा और यहाँ पर आपका ये देखिए एक ये रिंग हो गई, ये OH2 हो गया पॉजिटिव चार्ज के साथ, एक यहाँ पर आपका ये है, ठीक है। ऑब्वियसली ये दो इलेक्ट्रॉन लेके उड़ जाएगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज डाल देगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज डाल देगा, तो मैं ये हटा देता हूँ, यहीं पे पॉजिटिव चार्ज बना देता हूँ। और ये अब बताओ, अब ये कहीं घूमेगा चार्ज, कहीं घूमने वाला है, कहीं नहीं घूमने वाला। क्यों नहीं घूमने वाला भैया? ऑलरेडी ये रेजोनेंस स्टेबलाइज्ड हो रहा है और ये बेंजीन के पास में है, बहुत स्टेबल है, ये रिंग पे नहीं जाने वाला। बस अब इसको पॉजिटिव चार्ज को हटाना है, चाहे इस कार्बन से हटा दो चाहे इस कार्बन से हटा दो, इसमें तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं होना चाहिए आपको, ठीक है। लेट जस्ट सपोज मैं इस कार्बन से हटा देता हूँ, तो क्यों भाई सेम ही है ना कार्बन, इसलिए कह रहा हूँ मैं। तो ये जो आपका एक तो रिंग हो गया, ये एक ये रिंग हो गया और एक डबल बॉन्ड लगा दिया यहाँ पे, समझ में? एंड दिस इज योर जो आपका एक्स मेजर प्रोडक्ट है। अब number of sp2 hybridized carbon in double bond axis क्या हो गया? देखिए ये क्या है एक्चुअल में रिंग ये होती है, तो one two three four five six seven और 8, कितने हो गए sp2 hybridized carbon? 8। तो this is your final answer. I hope guys आपको ये जो क्वेश्चन है वो समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the intermediate X in the reaction. देखिए गाइज अगर आप उसको गौर से देखो तो फिनोल की रिएक्शन हो रही है C S C L three and aqueous N O H के साथ, ये एक आपकी रीमर टीमन रिएक्शन हो गई, ठीक है। रीमर टीमन रिएक्शन में ऑब्वियसली आपको पता है जब फिनोल को C S C L three aqueous N O H के साथ रिएक्शन करते हो तो phenol converts into this compound, यहाँ पे ऑर्थो पोजीशन में आपका सी एच ओ जुड़ जाता है। It involves the formation of an intermediate called as, अब क्या नाम बोलते हो उसको, डाइक्लोरोकार्बिन सी सी एल टू, जो कि एक इलेक्ट्रोफाइल होता है, ठीक है। एक छोटी सी मैकेनिज्म दिखा देता हूँ आपको ताकि आपको फिर भी समझ में आ जाए जल्दी से। इसमें कहा है कि जब एक, एक ऐसा इंटरमीडिएट बना है जिसकी जब NaOH और H के, के बनाया रिएक्शन करी तो ये बना, तो बेसिकली आपको वो प्रोडक्ट, अ, इंटरमीडिएट जो भी बनेंगे उसको बताना है जो भी NaOH जिसके साथ रिएक्शन कर रहा है। ओके, सो ये एक्स देखना है। सो अगर आप देखोगे C S C L three है यहाँ पे, ओ एच नेगेटिव जो NaOH का है वो यहाँ से एच, अ, जो अटैक करता है, और देखिए ये क्या है, C L, C L, C L H, तो ओ एच नेगेटिव यहाँ पे अटैक करता है और ये एक बॉन्ड ये निकल जाता है, ठीक है। ये भी निकला और ये भी निकला, और इसके जो, अ, बेसिकली ये दो इलेक्ट्रॉन है इस पे कार्बन पे रह जाते हैं, तो डाइक्लोरोकार्बिन यहाँ पे बन जाता है, ठीक है। अब क्या है, O H negative again guys ये, अ, जो एच है इसे ले लेगा, ऑब्वियसली फिनोल में से ये एसिडिक एच हो जाता है, और ये नेगेटिव चार्ज है पूरी रिंग पे डिस्ट्रीब्यूट होता है। ओ नेगेटिव के बजाय जो कार्बन है यहाँ नेगेटिव ज़्यादा न्यूक्लियोफिलिक होता है, इसलिए हमारा ऑर्थो वाली पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज को एज्यूम करते हैं। समझ आया ना आपको? ओ नेगेटिव यहाँ पे लेके ये बेसिकली ये हो जाता है, देखिए ऐसे नेगेटिव चार्ज, ये डबल बॉन्ड ओ, ठीक है। तब ये क्योंकि एक इलेक्ट्रोफाइल होता है CCl2, देखिए इसमें क्या होता है, एम टी पी ऑर्बिटल होता है, इसलिए इलेक्ट्रोफिलिक जो नेचर का रहता है, तो ये जोड़ देगा, ठीक है। आगे अगर आप देखें रिएक्शन, ये रिएक्शन मैकेनिज्म है इसकी, तो ये जब आपका ये वाला प्रोडक्ट बनता है, ठीक है, क्या बना, O negative C H C L two, ठीक है। इसके साथ आप फाइनली ओ एच नेगेटिव की रिएक्शन कराते हैं, ठीक है, और बाद में प्रोटोन वोटोन ऐड हो जाता है। तो ये वाला जो है ना बेसिकली प्रोडक्ट आपका, ये वाला, ये आंसर पूछा हुआ है आपसे। ये एक बार मैकेनिज्म आप दोबारा से देखना, आई होप आपको आती होगी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो आपका ऑप्शन नंबर सी है इज योर करेक्ट आंसर. एक बार दोबारा से देख लेना गाइस, ठीक है। आई होप गाइज आपको जो ये सारे क्वेश्चंस हैं वो समझ में आए होंगे। बेसिकली देखिए गाइज, पीवाईक्यूज का जो करने का एक मकसद ये होता है कि आपको जो क्वेश्चन है रिवीजन हो जाए, मैकेनिज्म उसके डायरेक्ट आंसर लिखने आने चाहिए, ताकि आपको एग्जाम में अगर मैकेनिज्म पे ही बेस्ड क्वेश्चन पूछा है तब भी दिक्कत ना हो, और जब आपको मल्टीपल प्रोडक्ट आपको आंसर ही पूछना है तब भी उसमें आपको कोई दिक्कत ना हो। इससे ये बेसिकली फ़ायदा रहता है, ठीक है। तो आई होप गाइज आपको समझ में आएगा। Thank you for watching. Like करें गाइज, शेयर करें, प्लीज़ सब्सक्राइब भी जरूर करें, इससे बहुत हेल्प मिलती है हमें। Okay, thank you, bye.